काफी बही मुझी कमेंट करते थे कि सार आप जो SMPS बनाते हो वो लाइट वाला बनाते 220 वोल्ट से तो आप बैटरी वाला तो बोलते थे कि सार बैटरी पे चलने के लिए जो एम्प्रिफार 1000 वाट 2000 वाट के उतते हैं वो जो मार्किट में जो कनवेटर मिलते हैं आपने भी बारा बोल्ट वाट वाट वी चलाते हो फुल वोल्म कोलते तो उसका वोल्टेज बहुत ज़्यादा ड्रोब हो जाता है कुछ देर बाद उसमें जो मोस्फट लगे रहते है वो जल जाता है कई बार उसमें 35-25 कि आईसी जलती है वो भी पूरी त्रीक्टे से जल जाती है तो अभी हमारा ये सेंपल आ चुका है जल्दी ये भी लोंच हो जाएगा विदिन 7-8 डे में आपको ये प्रोपर लोंच हो जाएगा और इसमें जो मोस्फट लगते है जैसे उसमें 3 प्लस 3 लगते है इसमें आपको 4 प्लस 4 मोस्फट मिलेगा और जितने भी है और आप इसको पोटेंशियोमेटर से इसकी वोल्टेज को अपन डाउन कर सकते हो और ये जल्दी आपको मिल जाएगा